दोस्तों आज की इस Video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं instagram की ए टू जेड सेटिंग्स के बारे में। अगर आप instagram का यूज करते हैं या यूज करना चाह रहे हैं तो आज की इस Video के जरिए आप instagram अकाउंट की all in one settings, A to Z settings, सभी settings, informative settings, privacy settings, hidden settings, benefit settings, यार ऑल ऑफ आपको मैं बताने वाला हूं जो आज की इस Video के अंदर आप जानने वाले हो। तो आप हमारी ये Video को कंप्लीटली जरूर देखें। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस Video को लाइक एंड शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास Video को जरूर पहुंचाएं, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस पर डे हम हमारे इस चैनल के जरिए आपके लिए लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस Video को लाइक एंड शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास जरूर पहुंचाएं। तो चलिए आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन के अंदर instagram का यूज करते हैं तो उसकी ए टू जेड सेटिंग्स क्या काम की सेटिंग्स है वो आप जानने वाले हो। तो आइए देखते हैं आज की ये Video.
दोस्तों आपको अगर हमारी Video पसंद आए तो इस Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी Video सबसे पहले देखने के लिए।
आज की इस Video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं instagram अकाउंट की ए टू जेड सेटिंग। अगर आप instagram की ए टू जेड सेटिंग्स के बारे में जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो यार आप हमारी ये Video को कंप्लीटली ज़रूर देखें। आज मैं आपको instagram अकाउंट की ए टू जेड सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं, तो इस Video को लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले instagram की जो एप्लीकेशन है, ऐप्स है, उसको इंस्टॉल एंड डाउनलोड कर लेना है। करने के बाद आपको instagram पर क्लिक करना है। तो कुछ इस टाइप से instagram अकाउंट ओपन होता है। ये हमारा instagram अकाउंट है, इसको फॉलो जरूर करें। इसके बाद दोस्तों instagram के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जो आपको नीचे मिलते हैं। यहाँ का जो ये ऑप्शन है ये होम पेज है, ये सर्च बार है, ये जो ऑप्शन है ये बीच वाला मिडल फिंगर बीच वाला ये ऑप्शन रील वील बनाने का, रील देखने का है, और ये ऑप्शन लाइक एंड कितना आ रहे हैं, और यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल देख रहे हैं, यानी मैं अभी देख कर आपको बता रहा हूँ। यहाँ से आप कुछ भी पोस्ट करना है तो वो कर सकते हैं। इस जगह पर आपके सामने एक ऑप्शन आता है थ्री डॉट्स का, इन थ्री लाइंस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आता है सेटिंग का। सेटिंग जो कि इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, इसको लास्ट में मैं आपको समझाने वाला हूँ। यहाँ पर आपके पास ये जो यहाँ के एनालिटिक्स आ जाते हैं, यहाँ से योर एक्टिविटीज आ जाती है, यहाँ से जो आपने अचीव में डाल रखे हैं वो आ जाता है, यहाँ से आपका क्यूआर कोड आ जाता है, और यहाँ से आपका जो सेव का ऑप्शन आ जाता है। कोई फाइल्स वाइल्स अगर आपने सेव कर रखी तो वो इस जगह पर ऑप्शन आएगा। यहाँ से आपका डिजिटल कोलाब्रेशन आ जाएगा, यहाँ से आपने जो क्लोज फ्रेंड बना रखे हैं वो आ जाएंगे, यहाँ से अगर आपने किसी को टिक लगा रखा फेवरेट तो आ जाएगा, यहाँ से आपको अपने जो पीपल सेलेक्ट करने हैं वो आ जाएंगे, यहाँ से मतलब कुछ आ जाते हैं आसपास के डिस्कवरी वाले, वो देखने को मिलेंगे। इसके बाद दोस्तों सेटिंग्स पर हम क्लिक करेंगे। सेटिंग्स क्योंकि it is the very important, settings पर हमने क्लिक करा, फर्स्ट ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पर आ रहा है क्या, फॉलो इन इनवाइट, अगर आप अपने फ्रेंड यानी Facebook फ्रेंड्स को, मोबाइल फ्रेंड्स को अगर फॉलो इन इनवाइट करना चाहते हैं तो वो डायरेक्टली कर सकते हैं। यहाँ से आपके सामने नोटिफिकेशन का ऑप्शन आता है, यहाँ से आप नोटिफिकेशन को एक्टिवेट, चेंजेस, यूजेबल कर सकते हैं। यहाँ से आपको क्रिएटर का ऑप्शन आ जाता है। इस क्रिएटर के अंदर आपको क्रिएटर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जैसे कि आपको अकाउंट का एड है, ब्रांड प्रमोशन है, यहाँ से ये, ये जो फंक्शंस देखने को मिल रहे हैं इसको एडजस्टेबल कर सकते हैं। यहाँ नीचे एक ऑप्शन आता है प्राइवेसी सेटिंग, जो कि इंपॉर्टेंट सेटिंग रहता है। प्राइवेसी सेटिंग पर जैसे आप क्लिकेंगे, यहाँ से आप अपने अकाउंट को एज अ प्राइवेट अकाउंट करना चाहते हैं ताकि आपके फॉलोअर फॉलोइंग किसी को ना दिखे तो प्राइवेट कर सकते हैं। यहाँ से कोई लिमिटेशन ऐड करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। कोई वर्ड हिडन वर्ड ऐड करना चाह रहे हैं, क्योंकि अगर आपके कमेंट में कोई कमेंट कर रहे हैं और वो वर्ड अगर उसके कमेंट में है तो पूरा कमेंट ही हिडन हो जाएगा, वो कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने कमेंट को एवरीवन, क्या सभी व्यक्ति कमेंट कर सकते हैं, कुछ कुछ वो कर सकते हैं। पोस्ट में क्या सभी व्यक्ति पोस्ट कर सकते हैं, आ, मतलब अपन पोस्ट करते हैं, पोस्ट को क्या पब्लिक रखना है क्या रखना है वो एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ आपको मेंशन, क्या सभी व्यक्ति मेंशन कर सकते हैं या आप अकेले ही वन टू फ्रेंड जो भी है वो ऐड कर सकते हैं। स्टोरी के अंदर आप अपनी स्टोरी को चेक कर सकते हैं। रील्स एंड रिमिक्स के अंदर आप रील एंड रिमिक्स बनाइए, वो यहाँ से लाइव के अंदर लाइव एक्टिविटीज आ जाएगी और यहाँ से गाइड और नीचे एक्टिव और स्टेटस आ जाएगा। बैक निकलते हैं यहाँ से। प्राइवेसी के बाद में यहाँ पर आपको यहाँ पर सुपरविजन देखने को मिल जाएगा। सुपरविजन के अंदर आप अपने अकाउंट को सुपरविजन यानी कन्वर्टेड कर सकते हैं, दो अकाउंट तीन अकाउंट मतलब फ्रेंड स्टूडेंट कनेक्टेड करना, वो ऑप्शन यूज में ले सकते हैं। सिक्योरिटी के अंदर आपको instagram की सिक्योरिटीज देखने को मिलेगी, जिसमें आपको instagram के पासवर्ड अगर चेंजेस करने हैं तो वो कर सकते हैं। लॉगिन एक्टिविटी को देखना है कि आपने कितने जगह पर instagram अकाउंट को लॉगिन कर रखा वो देख सकते हैं। यहाँ पर नीचे की ओर एक ऑप्शन आप, आपके सामने यहाँ देखने को मिलता है सेव लॉगिन इन्फॉर्मेशन, आपने कहाँ कहाँ सेव कर रखी है लॉगिन की इन्फॉर्मेशन वो देख सकते हैं। क्या आपने टू स्टेप ऑथेंटिकेशन लगा रखा है तो वो चेक कर सकते हैं। ईमेल फॉर instagram को यहाँ से देख सकते हैं और यहाँ से आप अपना जो अकाउंट है इसकी सेफ्टी को चेक कर सकते हैं। इसके बाद में बैक निकलते हैं। एड्स के अंदर आपके सामने जो भी एड्स से रिलेटेड एक्टिविटीज होती है, एड टाइप्स वाइप्स जो भी, वो आप चेक कर सकते हैं। अकाउंट्स पर आपको जाना है तो यहाँ से आपको अपने अकाउंट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। इस जगह पर आपको नेम वेम चेंज करने के लिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अबाउट के अंदर आपको अबाउट सेक्शन को चेंज करना है, कुछ लिखना है तो वो लिख सकते हैं। अगर आपने कुछ भी सेवेज कर रखा है, कोई फोटोज वीडियो सेव कर रखे हैं वो देखने को मिल जाएंगे। क्लोज फ्रेंड जो बाहर करा था वही यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अकाउंट के स्टेटस को चेक कर सकते हैं और यहाँ से आपने कोई कार्टून बना रखे हैं वो कार्टून देख सकते हैं। ऐप की अगर लैंग्वेज को चेंज करना है तो लैंग्वेज पर जाकर आप अपनी लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं। कैप्शन को अगर आपको रखना है कोई वीडियो वीडियो के अंदर तो कैप्शन सेट कर सकते हैं। और आपको ब्राउज सेटिंग्स के अंदर अगर आपने ब्राउज सेटिंग्स को यूज करना है तो वो कर सकते हैं। सेंसिटिव कंटेंट को कंट्रोल करना है कि फालतू के कंटेंट हमारे इसमें दिखाई ना दे वो देख सकते हैं। कॉन्टैक्ट्स को साइनिंग करना है, कॉन्टैक्ट्स अगर आप भेजना चाह रहे हैं किसी को तो वो देख सकते हैं। नीचे अगर आपने किसी ऐप से अपना आपको कनेक्ट कर रखा है, शेयर करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। नीचे मोबाइल डाटा यूजेज का ऑप्शन आ रहा है वो देख सकते हैं। नीचे ओरिजिनल पोस्ट का ऑप्शन आ रहा है वो देख सकते हैं। रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन का नीचे ऑप्शन आ रहा है वो आप नीचे देख सकते हैं। यहाँ से आप अपने अकाउंट को वेरीफाई कराने की रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। और रिव्यू एक्टिविटी के अंदर आपको रिव्यू से रिलेटेड एक्टिविटीज देखने को मिलेगी।
तो कुछ इस टाइप के ऑप्शन है जो आपको देखने को मिलते हैं। तो आज मैंने आपको instagram की A to Z settings बता दी है काफ़ी कम समय में, काफ़ी फास्टली। अगर आपको ये तरीका, ये मेथड पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो यार Video को लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए Video को लाइक एंड शेयर जरूर करें। ये Video को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का प्रेमपूर्वक दिल से हार्दिक धन्यवाद। Thank you watching in this video.